Good morning students. Today I am going to explain ne- next lesson, the lesson 4, the luncheon. Which cuisine, cuisine means भोजन, do you enjoy the most and why? Do you enjoy, कौन सा भोजन आप, कौन से भोजन के लिए आप एंजॉय करते हैं अधिक से अधिक और क्यों करते हैं? कौन सा भोजन आपके लिए पसंद है? Where do you eat it most frequently? क्या आप इसे बार बार खाते हो? Frequently means again and again. क्या आप इसे बार बार लेते हो? एट होम, कहाँ लेते हो? एट होम, घर पर लेते हो। एट रेस्टोरेंट, रेस्टोरेंट में लेते हो। एट फ्रेंड्स, या फ्रेंड के घर लेते हो, या रिलेटिव, या रिलेटिव्स हाउस, या फिर रिलेटिव के यहाँ लेते हो। Read about a lunch, lunch के बारे में पढ़िए। That was not so enjoyable for the writer, जो राइटर के लिए एंजॉयबल नहीं था, जो राइटर के लिए अफोर्डेबल नहीं था। आप उसके बारे में रीड कीजिए। I caught sight of her at the play, मैंने उसके लिए देखा था, मैंने लेडी के लिए देखा था। इसमें एक कहानी है राइटर की और एक लेडी की। किस प्रकार राइटर मैनेज कर पाता है कि उसके मैं लंच दे पाऊँ। I caught sight of her at the play, मैंने उसके लिए प्ले, प्ले में देखा था। एंड इन आंसर, आंसर में टू हर वेकनिंग, जो उसने आंसर इशारा किया था। I went over during the interval, मैं उसके पास इंटरवल में चला गया। And sat down beside her, और उसके पास बैठ भी गया। It was long since I had last seen her, बहुत समय पहले मैंने उसे लास्ट बार देखा था। And if someone had not mention her name, यदि कोई उसका नेम मेंशन नहीं करता, यदि कोई उसका नेम मेंशन नहीं करता, I hardly think I would have recognise her, तो मैं मुश्किल से ही सोच पा रहा हूँ कि मैं उसे पहचान पाता। यदि कोई उसका नेम नहीं लेता तो मैं उसे पहचान भी नहीं पाता। शी एड्रेस्ड मी ब्राइटली, उसने बहुत ही उत्सुकता के साथ अभिनंदन किया, एड्रेस किया। Well it is many years since we first met, बहुत समय, बहुत साल बीत गए हैं जब हम मिले थे। How times does fly, time कैसे खत्म हो जाता है, टाइम कैसे बीत जाता है, कितनी जल्दी बीत जाता है।
We are none of us getting any younger, अब हम में से कोई भी यंगर नहीं रहा है। Do you remember the first time I saw you? Lady उस राइटर से कहती है, क्या आपको याद है जब मैंने आपको पहली बार देखा था? You asked me to lunch, आपने मुझे लंच के लिए इनवाइट किया था। Did I remember? Writer अपने आप से पूछता है मन में, क्या मुझे याद याद थी ये बात? It was twenty years ago and I was living in Paris. बीस साल पहले की बात है जब मैं पेरिस में रहता था। I had a tiny apartment in the Latin Quarter. मेरे पास एक छोटा सा अपार्टमेंट था, छोटा सा फ्लैट था in the Latin Quarter, Latin Quarter में। ओवरलुकिंग अ सेमेट्री, जहाँ से मैं कब्रिस्तान देख सकता था। एंड I was earning, मैं कमाता था बेयरली एनफ मनी, पर्याप्त धन मीन्स मैं बहुत कम धन कमा पाता था, एनफ मनी नहीं कमा पाता था। To keep body and soul together, जिससे कि मैं अपनी जीविका के लिए चला पाऊँ। मैं ज़्यादा नहीं कमा पाता था, लेकिन इतना कमा लेता था कि हाँ मैं घर चला सकूँ। She had read a book of mine, उसने मेरी एक पुस्तक पढ़ी थी, बुक पढ़ी थी। And had written to me about it, और उसके बारे में उसने राइट भी किया था। आई आंसर्ड, मुझे याद, मैंने आंसर दिया, थैंकिंग, उसे थैंक कहा। And presently I received from her another letter, और वर्तमान में फिर आई रिसीव्ड, मुझे मिला है, फ्रॉम हर उससे अनदर लेटर, दूसरा लेटर मिला है, सेइंग, उसमें लिखा है, she was passing through Paris, कि वह पेरिस से गुजर रही है, and would like to have a chat with me, और वह मेरे से बात करना चाहती है। लेटर में ये लिखा था। But her time was limited, लेकिन उसके पास समय लिमिटेड है। And the only free moment she was she had was on the following Thursday, केवल उसके पास फ्री मोमेंट खाली समय है वो फॉलोइंग थर्सडे को, जो आने वाला थर्सडे है उस दिन वो खाली है। She was spending the morning at the Luxembourg, वह she was spending the morning at the Luxembourg, वह लग्जमबर्ग में मॉर्निंग के लिए स्पेंड करेगी। And would I give her a little luncheon at Fouquet's afterward, and would I give her a little lunch, क्या मैं उसे थोड़ा सा लंच दे पाऊंगा। एट फॉइट्स, फॉइट्स रेस्टोरेंट का नाम है, क्या मैं उसे लंच दे पाऊंगा। Thank you students.